नमस्कार स्वागत करते हैं आप सभी का एजुकेशन लाइट में मैं राज आप सभी के रिलाएं हो रिजिनिंग का क्लास तो मेरे पैर दोस्तों आज हम लोग का क्लास रहेगा दूसरा जो कि आप लोग को हम पढ़ाएंगे वरमाला पर इच्छन तो आप सब नहीं देखे है आज का हमारा पहला को चैन दोस्तों सरफ नमेर रिशल में दाएं से चौथा और इसन रहा है तो Sekeर है सब नमेर सन में दाएं से चौथा अथर कौन होगा यह साइड देखाई दे रहा है यह दाइंग तरफ और यह होजगा आपका बाई तरफ तो बोला है कि चौह सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो गिंटी कीजिए वन टू ट्री फोर ठीक है यानि चौथा सब्सक्राइब तो असर करते हैं दोस्तों कि आपको समय में आ और सब्सक्राइब तो अप्सक्राइब तो आसा करते हैं दोस्तों कि आप सब क्लास अच्छा लगाएं तो दोस्तों आप जानते हैं और दाया इस साइड है इसे बोलते हैं इसे बोलते हैं क्या राइट है तो आपके प्रस्ट में बोल रहा है अपका एक किस पर है दोस्तों आठ पर है ठीके उसके बाद बोला है आठ में अच्छर के दाएं दाएं दस्तुमा अच्र क्या होगा तो वस कुछ नहीं करना ठीक अपना यह देखें दस इसमें जोड़ दिए ठीके 10 आठ अथारा और 18 किस पर होता है दोस्तों आर के लिए हो करते हैं दोस्तों कि आपको समझ में आ गया तो चलिए दोस्तों इसका स्क्रिंशॉट ले लिजिए प्रस्मर्पोर करा वर्णमाला में एच और टी के वीज कौन सा अच्छर आएगा तो दोस्तों इस प्रश्न को आप दो बना सकते हैं एक और दूसरा है आप सबसे पहले ग्यान अधिक रखें उसके बाद का उप्योग है ठीक है तो फिर्णमाला में एच और टी के बीच कौन सा अच्छर आएगा ठीक है एच और टी के बीच एदि आप इसे ठीक दरा बनाएंगे देखिए दोस्तों आप देख पा रहे हैं एच कौन सा अस्थान है आठ याठ कौन संख्या समसंख्या उसके बाद टी है जो टी क्या है समसंख्या थी मतलब 20 आप दोनों को आड करेंगे उसके बाद 2 से भाग देंगे तो 20 और 8 कितना होगा अब बट्टे में दो आप यहां से हल करेंगे दो दो चौब के आठ यानि चौदा आएगा ठीक है और चौदा कौन सा अस्थान पर दोस्तों चौदा का अस्थान होता है ठीक है यानि आप्सन नमर यह हो जागा राइटान से एलाफ का ट्रीक मेठ इस प्रश्न को आप बे करते हैं एक के बाद क्या आएगा आई जे के एल एन एन ओ पी क्यू आर एस ठीक है तोटा गिनिएगा वान टू थ्री पॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन तेन एलेवें टूइल थाटीं ठीक है तो क्या करेंगे दोस्तों ठीक है यानि छे अच्छा इदर से ले लिजि ठीक है उसके बाद देख पारे आप सब बीच वह कौन बच गया एन बच गया ठीक है आपसे पूछा था कि एच और टी के बीच कौन संख्या है तो यन संख्या है तो अप्स नमर ए हो जाए तो दोफ्तों उमीद करते हैं कि आपको बेसिक और ट्रीक दोनों आ रहा है ठीक यह प्रसला 5 है किर्वन-वालाग्रम में ए चल भी आखर होगे तो इसे दाइनलेसर बना सकते हैं बस्जान क्या उना लेकिन आपसे बोला था कि दोनों संख्या होनी चाहिए लेकिन इक्या है और आर क्या है लिखेंगे आहां से लेकिन अब्सक्राइब आपको लिख कर बता रहा हूं अगर मुझे बताना होता दोस्तों तो मन में ही बता दिया एक वाली संख्या जो है गिंती कर देजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारव बारह ठीक है कितनी संख्या है दोस्तों बारह एनि ऑप्सन उच्छावा स्यांगी दोस्तों करता है वर्माला में चौथा आच्छा की दाएं आठ्वा आच्छा क्या होगा मेरे से ना यह दोस्तों ने प्रस्तों में दाएं लेखें चार प्लास तो आठ देखेंगा और बाराइब किस पर आता है यादि यह हुजाएगा यादि इसमें कोई डाउट होगा आपको तो आप लोग कमेंट वक्स में आउस लिखेगा मैं फिर इसे समझा दूआ ठीक है यह पर इच्छा में दोस्तों आलवी गुर्व डी तो है ठार में आ चुका है ठीक है वर्माला में बाएं से 18 अच्छर के बाएं तीसरा अच्छर क देखें इसमें बार बा बाय बाय और घृत 3 जिससी में तिक याद किछे ड़ाये लुकह में सर hemen सब्सक्रावКर सबस्क्रावें करते है उसक्राव में प्रस्णों में दोनों दिसाएं एक करमम में असे बाइब आधे हना हुआ शर के तीइसरा असर क्या होगा यह बड़ा है और तीन क्या है चोटा है यह तिन कीजिएगा बराबर बचेगा आपका पंदरह और पंदरह किस पर होता है ओ पर होता है और अपसम ए में दिया हुआ है राइज्यांसर ठीक काफी आसान प्रशन है अंग्रेजी वनमाला में एल अच्छर के दाई और कौन सा अच्छर होग थीचर है और अच्छर दोस्तों पुछा कि यह अच्छर के दाई ओर जोस्तों आजानते हैं कि कि यह रगता है यह जाएगा और जाए तरफ तो ल क्या होगा म होगा एंग्र नि अपसम अबर भी ऊटार तीसरा जो है पाट है हम लेकरार रहे हैं दोस्तों तब तक shells धन्यवाद जय हें अपने तैरीक करते हैं